मैं आज की डेट में जो लेक्चर हम पढ़ रहे हैं उसका सेकंड पार्ट अब डिस्कस करूंगी पिछले जो पार्ट में हमने सन के बारे में डिस्कस किया अब हम जो पढ़ेंगे वो है अब आउट दा अर्थ जैसे कि आप जानते हैं कि सोलर सिस्टम के नाइन प्लैनेट में से एक प्लैनेट हमारी जमीन भी है और ये तीसरे नमबर पे है इससे पहले मरकरी था सेकंड नमबर पे वीनस है और थर्ड नमबर पे हमारी अर्थ आती है और अर्थ के बारे में सबसे स्पेशल चीज़ ये ह कि अगर आप स्पेस से अब्जर्व करें आपने पिक्टर्स देखी होंगी गूगल पे अगर आप सर्च करें के हाओ अर्थ लुक्स लाइक ट्रॉम स्पेस तो आप देखेंगे कि इस पे आपको कलर्स नजर आएंगे अगरा टू अधर प्लैनेट्स ये कलर्फुल है इसमें आपको वाइट कलर नजर आएगा ब्लु कलर नजर आएगा ग्रीन कलर नजर आएगा जो white color है वो clouds को represent करता है blue color जो है वो water को represent करता है और जो green color है वो trees, plants को represent करता है तो ये बहुत ही wonderful planet है solar system का और आप ये भी जानते हैं कि जमीन का 70% हिसा जो है वो पानी पर मुश्तमिल है और 30% हिसा खुश्की पर मुश्तमिल है और उस 30 वी सद हिस्से पे ही population possible है वहाँ पे ही living organisms रहते हैं marine organisms तो पानी water bodies में रहते ही रहते हैं लेकिन जो terrestrial living organisms हैं वो 30% area में occupied है तो चलें इसको शुरू करते हैं it is the most wonderful planet of the solar system it is a water drenched planet जाहिर है कि water 70% है और जो खुश्की है वो just 30% है इसके features देख लेते हैं it is about 4.6 billion years old but the life started on earth about 3.5 to 4 billion years ago वैसे तो ये 4.6 अरब साल पुराना है लेकिन तकरीबन 4 अरब साल पहले इस पे जिंदगी जो है वो अबाद होना शुरू ही या possible हुई through various events second जो है its rotation period is 23 hours 56 minutes and 4 seconds तकरीबन ये 24 घंटे ही बनते हैं आपको पता है कि एक दिन में 24 घंटे होते हैं सूरज अपने मदार के गिर्द जो चक्कर कंप्लीट करती है वो 24 घंटों में कंप्लीट करती है यानि कि अपने ही एक्सिस पे rotate करते हुए जो इसका time period है complete होने का rotation का वो 24 hours है जबकि सूरज के गिर्द जो इसकी revolution है जो पूरा चक्कर कंप्लीट करती है वो 365 दिनों में करती है और 365 दिन तो आम हर साल में होते हैं लेकिन जो leap year होता है उसमें 366 दिन होते हैं फरवरी के महिने में 28 की जगा 29 दिन हो जाते हैं वो 29 दिन इसलिए हो जाते हैं क्योंकि जो जमीन का सूरज के कित revolutionary period है वो 365 और 1 ओवर 4 देज है ठीक है 1 ओवर 4 देज है तो ये जो 1 ओवर 4 देज का जो extra duration है इसको हर साल एड़ करने की बजाए हर 4 साल बाद 4 साल एक पूरा दिन एड़ करके उसको compensate किया जाता है ठीक है यानि के 3 साल 365 दिन और हर 4 साल जो है वो जो 1 ओवर 4 डेज का हिसाब कताब है उसको पूरा किया जाता है एक दिन एड़ करके calendar year में ठीक है अब पता कैसे चलता है कौन साल लीपियर है और इसमें फरवरी में 29 दिन होंगे या 28 होंगे वो इस तरह पता चलता है कि जो year चल रहा है अगर तो फोर से डिविजिबल है अगर वो चार पर तकसीम हो जाता है तो समझ लें कि लीपियर है और इस साल फरवरी में 29 दिन होंगे अगर वो year डिविजिबल नहीं है तो इट मीज के यह जो करंट साल चल रहा है या जो भी साल ओन गोइंग है वो लीपियर नहीं है जैसे के जिस year में हम गुजर रहे हैं यह 2020 है यह फोर से डिविजिबल है तो इट मीज दिन नहीं है उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या है जिए अबर इस सिक्स मल्टीप्लाइब तैं रिजट पर 21 तन्स एंड अभरी दैस्टी इस पाइफ ब्राइफ ग्राम पर सैंटीमीटर क्यूब मैंने पहले बताया था कि CC को centimeter cube भी कहा जाता है Its equilateral diameter is 12,756 km The earth has the iron core, the rocky mantle and dynamic crust It is made up of tectonic plates अब यह जो graphy की terms हैं लेकिन इसी जो chapter अब हम continue कर रहे हैं इसी में हमने earth का structure भी पढ़ना है जो इस से अगले topic में हम पढ़ने वाले हैं तो उसमें हम detail से पढ़ेंगे फिल हाल के लिए मैं आपको इतना बताना चाहूंगी कि जमीन की तीन तेहें हैं जो बेरूनी तेह है, outer most layer उसको crust कहा जाता है जो इनर most layer है उसको core कहा जाता है जो एरिया है उसको core कहा जाता है वो लोहे का बना हुआ है, उसमें लोहे का मुआद है कहलें rocky mental है, चिटानदार जो है, वो second portion है और जो dynamic crust है, बेरूनी सत्ता है, उसको crust कहा जाता है जमीन पे जो oxygen, जो gases पाई जाती है उसमें सबसे ज़्यदा जो है, वो 78% nitrogen है और 21% oxygen है, इसमें से oxygen जो है, वो life जिसे कहते हैं कि life causing gas है, oxygen के बगार जिंदगी possible नहीं है, हमें breathing के लिए oxygen चाहिए यह second most abundant gas in the atmosphere, after nitrogen the atmosphere has about 3100 cubic miles of water in the form of clouds which is responsible for producing different seasons, water cycle है, वो एक अलग term है, water cycle की वज़ा से, clouds की वज़ा से ही, जमीन पर weather जो है, वो climatic conditions जो है, वो different seasons आते हैं अर्थ के मुख्लिफ portions पे मुख्लिफ climates हैं और एक ही जगा पे मुख्लिफ seasons आते हैं, अच्छे, season और climate में क्या फरक होता है, climate कहते हैं किसी एक जगा पे जो उसका जएदा तर dominating season हो, उसको उसका climate कहा जाता है, जैसे कि पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान का climate है, या जो climatic condition है, वो जएदा तर गरम है, आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तानी is a hot area, क्योंकि overall यहाँ पे गर्मी का season जो है, वो dominant रहता है, जबकि जिस एरिया में सर्दी का season dominant रहेगा, तो वहाँ पे हम कहेंगे कि it has a cold climate, ठीक है, तो climate कहते है, long term season जो चलता है उसको, latitude and longitude coordinates are drawn on the map to locate the position of a place on the surface of the earth, अब जमीन पे अगर कोई नक्षा हमने पढ़ना है या बनाना है, तो हम latitude जिसे हम तूल बर्द और प्राल्सबल जी कहते हैं, लंबे रुख पे या होरिजॉंटली वर्टिकल या होरिजॉंटली जो हम study करते हैं, different areas की या देखते हैं कहां कहां पे हैं, map की study एक अलग चीज है, latitude or longitude के लिहाज से हम अर्थ के map या position को, position of a place को हम determine करते हैं, the earth's surface is rich in silicon, aluminium, iron, calcium, sodium and oxygen elements, ठीक है, तो यह 10 पॉइंट्स हैं, यह 10 के 10 पॉइंट्स इस topic को cover कर रहे हैं, बहुत ही easy points है, इसको आपने याद करना है,